ये है मेरा स्किन दो महीने पहले जब मैं टोक्यो में थी, मैं हर दूसरे दिन tretinoin यूज़ करती थी, हर रोज़ स्किन केयर करती थी और I got my dream skin with tretinoin. But दो महीने पहले से मैंने स्किन केयर करना बंद कर दिया था क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं कि मम्मी को कैंसर हुआ है और उनको लेके मैं बहुत बिज़ी हो गई थी। तो सारे पिंपल्स, टाइनी बम्स और जो ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स थे वो वापस आना स्टार्ट हो गए थे। अभी दस ही दिन हुआ है, मैं फिर से हर रोज़ tretinoin यूज़ कर रही हूँ एंड हर रोज़ स्किन केयर कर रही हूँ एंड मेरा स्किन अभी बहुत ही बेहतर हो गया है। I am in love with my skin. तो चलिए आज मेरा night time skin care routine start करते हैं। आज मैंने दिन में ये acne UV S P F fifty sunscreen use किया है। ये डर्मेटोलॉजिस्ट ने रेकमेंड किया है। I really love this sunscreen. तो सबसे पहले स्किनकेयरroutine जब आप स्टार्ट करेंगे, अपने हाथों को हैंड वॉश से गुड ट्वेंटी सेकेंड्स तक मसाज करके वॉश कीजिएगा। उसके बाद ये Sunscreen एंड थोड़ा सा लिपस्टिक को रिमूव करने के लिए मैं ये beauty of Joseon cleansing balm use कर रही हूँ। ये मुझे टोक्यो में इजीली मिल जाता है and I really love this cleansing balm. ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, अगर आप इसको नहीं परचेज़ कर सकते हो आप सुगंधा Cleansing oil यूज़ कर सकते हो, वो काफ़ी अफोर्डेबल है and it is really good for oily acne prone skin. जब से मैंने Cleansing oil और Cleansing balm use करना स्टार्ट किया है मेकअप और Sunscreen को रिमूव करने के लिए, there is no going back. मेरा स्किन बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव हो गया है एंड ये Cleansing balm, क्लिनजिंग ऑयल्स बहुत ही इजीली Sunscreen एंड मेकअप्स को रिमूव कर देते हैं। ऑल्दो मैं फेस पे कोई मेकअप नहीं करती हूँ, बस लिपस्टिक लगाती हूँ and that's it. Cleansing oil और Cleansing balm को आपको अपने हाथों में लेके रब कर लेना है एंड then face पे ड्राई स्किन पे अप्लाई करना है। फिर थोड़ा सा पानी लेके उसको इमल्सीफाई कर लेना है एंड that's it. फिर आप वॉश कर लीजिएगा। मैं रात को Cetaphil gentle skin cleanser use करती हूँ as my face wash because इसमें कोई भी A H A B H A नहीं है जो मेरा स्किन को इरिटेट कर देगा, क्योंकि मैं रात को हर रोज़ tretinoin यूज़ करती हूँ। ये बहुत ज़्यादा जेंटल है, माइल्ड है, ये आपके स्किन में कोई भी इरिटेशन नहीं कॉज करेगा। ये जस्ट एक रेगुलर जेंटल Face wash है जो जिसका टेक्सचर है थोड़ा सा creamy and that's it. I massage my face wash for good sixty seconds on my skin and then wa-, I wash it up with normal water and that's it.
फिर मैं एक ओल्ड कॉटन टी शर्ट लेके अपने फेस को पैड ड्राई करती हूँ। मैं ये हैक बहुत ही सालों से यूज़ कर रही हूँ and it works really well for me. It is very gentle on my skin. फिर मैं अपने टीथ को ब्रश करती हूँ और उसके लिए हाइडेंट के बोल के ये Toothpaste यूज़ करती हूँ। ये एक मेडिकेटेड Toothpaste है, ये सेंसिटिव टीथ के लिए बहुत ही अच्छा है। मैं इसको बहुत ही लंबा टाइम से यूज़ कर रही हूँ and I can swear by this product. This is really good and please अपने दांतों को रात में ज़रूर ब्रश कीजिएगा। उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ हाइड्रेशन के लिए four to three to four pumps snail mucin essence by COSRX. अगर आप इसको नहीं परचेज कर सकते हो आप ये हायालो जेल को यूज़ कीजिए, ये भी आपको सेम इफेक्ट ही देगा क्योंकि उसमें भी हाइलुरोनिक एसिड है जो कि ह्यूमेक्टेंट है, आपकी स्किन में वाटर को बाइंड करने में मदद करेगा। So you need a really good hydrator in your tretinoin skincare routine because your skin gonna feel really dry afterwards otherwise. और जो भी लेफ्ट ओवर होता है मैं अपने हाथों में अप्लाई कर लेती हूँ। उसके बाद मैं लिप्स में वैसलीन यूज़ कर रही हूँ। Not only on my lips, मैं मेरे नोज़ के जो कॉर्नर्स है और लिप्स के जो कॉर्नर्स है वहाँ पे भी काफ़ी अच्छे से वैसलीन लगा रही हूँ ताकि कोई भी इरिटेशन ना आए, क्योंकि इस जगह पे, ये जो जगह मैं बता रही हूँ यहाँ पे पीलिंग होना बहुत ही कॉमन बात है। अभी मैं ब्यूटी ऑफ जोशियन का रेटिनॉल Eye serum use कर रही हूँ। अगर आप इसको नहीं परचेस कर सकते हो आप ओले रेटिनॉल Moisturizer यूज़ कीजिए। मैं पहले उसको यूज़ करती थी and it is really a good product, but मुझे टोक्यो में ये ब्यूटी ऑफ जोशियन का जो Eye serum है ये इजीली मिल जाता है, ओले वहाँ पे नहीं मिलता है, तो मैं तब से इसको यूज़ करना स्टार्ट की थी। Prevention is better than cure. मैं अभी से मेरे आई एरिया पे रिंकल्स ना आए इसके लिए रेटिनॉल बेस्ड Eye cream और सीरम यूज़ कर रही हूँ अराउंड my eyes. And उसके बाद मैं सीधा यूज़ करती हूँ मेरा tretinoin. ये tretinoin माइक्रो है, 0.04%, ये जेल बेस्ड है and I absolutely love this tretinoin. मैं पहले से ही tretinoin माइक्रो यूज़ करती हूँ because ये मेरे स्किन पे उतना इरिटेशन नहीं कॉज करता है। अगर मैं tretinoin यूज़ करती थी, जो नॉर्मल क्रीम्स वगैरह आते हैं वो मेरे स्किन पे काफ़ी ज़्यादा इरिटेशन एंड जो पीलिंग है वो कॉज करते हैं, तो मुझे इससे भी सेम इफ़ेक्ट एंड रिज़ल्ट मिल गया है tretinoin माइक्रो से। तो तब से मैं tretinoin माइक्रो ही यूज़ कर रही हूँ एंड मैं ऑन एंड ऑफ दो साल के ऊपर इसको यूज़ कर रही हूँ। I can swear by this tretinoin micro 0.04%। मैं अभी इसको हर रोज़ रात में यूज़ करती हूँ एंड पी साइज़ अमाउंट लेती हूँ मेरे फेस के लिए और थोड़ा सा मैं लेती हूँ मेरे नेक एरिया के लिए ताकि नेक में भी रिंकल्स को ये प्रिवेंट कर पाए, क्योंकि tretinoin आपके स्किन में सेल टर्नओवर को इंक्रीज़ कर देता है। बाय डूइंग that ये आपकी स्किन में कोलेजन को बूस्ट करता है तो स्किन यूथफुल लगता है। देन मैं 15 मिनट्स के लिए tretinoin को मेरे स्किन में एब्जॉर्ब होने देती हूँ, फिर मैं Moisturizer लगाती हूँ। ये है the Formula R X peptide barrier repair moisturiser. I can swear by this product, it is non comedogenic and it is barrier repairing. I absolutely love this product and probably अभी मैं मेरा सेवेंथ ट्यूब में हूँ। सो यू कैन इमेजिन कि मुझे ये प्रोडक्ट कितना पसंद है। मैं एक अच्छा सा क्वांटिटी लेती हूँ एंड देन मैं मेरे जो पूरा फेस है उसमें डॉट्स क्रिएट करती हूँ एंड देन उसको जेंटली अपने हाथों से मसाज कर लेती हूँ। That's it, that's all I do. And ये जो Moisturizer है इसमें सेरामाइड्स है, पेप्टाइड्स है, ये आपके स्किन बैरियर को स्ट्रेंथन करने में मदद करता है। एंड जो भी लेफ्ट ओवर प्रोडक्ट्स होता है मैं अपने हाथों में अप्लाई कर लेती हूँ। That's why my hands actually stays like this. So that's it for my night time skin care routine. I hope you found this video helpful. Bye bye.